पीसीएस परीक्षाओं के लिए राज्यों के जिलों से जुड़ी हर जरूरी जानकारी के लिए टीम दृष्टि ने शुरू किया है नया कार्यक्रम जिला एक नजर में। यह कार्यक्रम हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार सुबह आठ बजे DRISHTI PCS चैनल पर प्रसारित होता है।
हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका DRISHTI PCS के स्टेट करंट अपडेट प्रोग्राम में। इस प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे बिहार राज्य से संबंधित खबरों की और बिहार राज्य से संबंधित वे खबरें जो कि परीक्षा का हिस्सा बन सकती हैं, यानी कि उससे संबंधित कोई सवाल बन सकता है, कोई जुड़ा हुआ सवाल जो कि परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो आइए शुरू करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, राज्य सरकार किस जिले में राज्य का पहला electronic cluster बनाने की योजना पर काम कर रही है? और आपके ऑप्शन है पटना, मुंगेर, बेगूसराय, सहरसा और ई उपयुक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। इसका सही उत्तर है बेगूसराय। बिहार की जो राज्य सरकार है जिले में पहला electronic cluster बनाना चाह रही है और उसके योजना पर काम कर रही है, और वह क्लस्टर कहां पे होगा? बेगूसराय में होगा, यह निर्णय लिया गया है। अब यहाँ पे दो बातें आती हैं, electronic cluster से क्या मतलब है यह समझ लेते हैं। electronic cluster से मतलब है इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग इनसे संबंधित जो उत्पाद हैं उसकी बात हो रही है कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित उत्पादों की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। और क्लस्टर से सीधा मतलब यह है कि एक ऐसा ढांचा या तंत्र विकसित किया जाए जहां पर कि जो उत्पादक है और जो बाजार है उसके बीच की दूरी को कम किया जा सके, उसके बीच की दूरी को कम करने के लिए एक सुविधा तैयार की जा सके। तो यह जो क्लस्टर है कहां पे निर्मित किया जाएगा, इसके लिए योजना है बेगूसराय के लिए। अगला प्रश्न है, इससे संबंधित यह खबर है, आप इसे देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में कहां पर bihar investor meet का आयोजन किया गया है? बिहार इन्वेस्टर्स मीट का आयोजन किया गया है और इसका ऑप्शन है हैदराबाद, नई दिल्ली, अहमदाबाद, भोपाल या उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। और इसका सही उत्तर है हैदराबाद में किया गया है। इन्वेस्टर मीट से मतलब क्या है कि बिहार में निवेश, इन्वेस्टर्स वे होते हैं जो इन्वेस्ट करते हैं, जो निवेश करते हैं, उनके लिए एक मीटिंग, एक ऐसा मीट होगा जहां पे सारे इन्वेस्टर होंगे और उसके लिए उन्हें वहां पर बिहार में क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए इसके बारे में बात रखी जाएगी, अपना पक्ष रखा जाएगा सरकार के द्वारा। तो यह जो इन्वेस्टर मीट है यह हैदराबाद में आयोजित किया गया और हैदराबाद में आयोजित क्यों किया गया है, इसका जो मुख्य लक्ष्य है इस मीट का वह यह है कि दक्षिण भारत जो है वहां के इन्वेस्टर बिहार में आके इन्वेस्ट करें।
इसी संबंधित खबर है, यह इसे आप देख सकते हैं। और अगला प्रश्न है, हाल ही में पूर्णिया विश्वविद्यालय के प्रोफेसर की दो पुस्तकों, पहली पुस्तक है प्रतिरूप तुम्हारा और दिल की दहलीज के उस पार का लोकार्पण हुआ है। इन पुस्तकों के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है प्रोफेसर राजनाथ यादव, डॉक्टर निरुपमा राय, चंद्रकिशोर जायसवाल, मृदुला मिश्रा, उपर्युक्त में से कोई नहीं, उपर्युक्त में से एक से अधिक। और इसका सही उत्तर है डॉक्टर निरुपमा राय। डॉक्टर निरुपमा राय ने दो किताबें लिखी हैं। कौन कौन सी किताबें हैं अगर पूछ ले तो प्रतिरूप तुम्हारा, दिल की दहलीज के उस पार दूसरा, ये दो किताबें हैं, इनका लोकार्पण हुआ है। और ये जो है इनका संबंध पूर्णिया विश्वविद्यालय से है। तीन बातें यहां से निकलती हैं। यह उससे संबंधित खबर है, इसे आप देख भी सकते हैं, यही बात इसमें लिखी गई है। आगे अगला प्रश्न है, राज्य के किस जिले की निशु ने लद्दाख के कांग यास्ते चोटी की 20,500 फुट की ऊंचाई पर तिरंगा फहराया है? नाम क्या है? निशु। लद्दाख के कांग यास्ते चोटी और ऊंचाई कितनी है? 20,500, और वह जो है जमुई की है। ठीक है, अब जमुई की निशु जो है इसके बारे में एक बात और जान लीजिए कि जो अफ्रीका महाद्वीप है, अफ्रीका महाद्वीप, किलीमंजारो, माउंट किलीमंजारो है वहां पे, इस माउंट किलीमंजारो की चोटी पर भी निशु चढ़ चुकी हैं, जा चुकी हैं और तिरंगा वहां पे फहरा चुकी हैं। और अभी हाल ही में जहां गई हैं वह लद्दाख का कांग यास्ते चोटी है। और लद्दाख क्या है? केंद्र शासित प्रदेश है। और यह कब से केंद्र शासित प्रदेश है अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए तो पता होना चाहिए 31 अक्टूबर 2019। वर्ष 2019 में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम आया था और उसी के तहत दो केंद्र शासित प्रदेश बने जम्मू कश्मीर राज्य से, एक तो जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश बना और एक लद्दाख। और इसी लद्दाख की राजधानी क्या है? लेह है। तो ये प्रमुख बातें हैं, याद रखिएगा। निशु का संबंध कहाँ से है? जमुई से है। इसी से संबंधित यह खबर भी है, आप देख सकते हैं, या तो स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न में, राज्य में कहां पर Ujjwal Bharat उज्जवल भविष्य योजना के अंतर्गत बिजली महोत्सव का आयोजन किया गया है या किया जा रहा है? इसके ऑप्शन है पटना, रोहतास, नवादा, औरंगाबाद और उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। और इसका सही उत्तर है औरंगाबाद। औरंगाबाद में Ujjwal Bharat उज्जवल भविष्य योजना के तहत बिजली महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। तो आखिर यह Ujjwal Bharat उज्जवल भविष्य योजना के तहत बिजली महोत्सव क्या है, हम यह जान लेते हैं। हमें जगह तो पता चल गई कि औरंगाबाद बिहार में 25 जुलाई से 30 जुलाई।
और अभी वर्ष कौन सा है? 2022। इस दौरान यह कार्यक्रम अभी चल रहा है और इसमें मुख्य बात यही बताने की कोशिश की जा रही है आम लोगों को कि आज़ादी के बाद यानी कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के अभी वर्ष 2022 तक में बिजली की पर्याप्त पहुंच कहां तक हुई है, कितनी हुई है और इस पहुंच के लिए कौन-कौन सी योजनाएं चला जा रही हैं, कौन-कौन से परियोजनाएं चला जा रही हैं, किस प्रकार के प्रोजेक्ट्स हैं जिनको लेकर के काम चल रहा है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए यह योजना शुरू की गई है और यह कार्यक्रम कहां पे है? औरंगाबाद में है। ठीक है, अगला प्रश्न है, इसी से संबंधित आप यह न्यूज भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य के किस लेखक को india book of record 2022 से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है मुरली मनोहर श्रीवास्तव, विश्वरूप राय चौधरी, अरुण सिंह, मोहिनी बजाज और उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। अब यहां पे देखिए, ये जो उत्तर है वो तो है मुरली मनोहर श्रीवास्तव। मुरली मनोहर श्रीवास्तव को india book of record 2022 में आखिर शामिल क्यों किया गया या उनकी क्या ऐसी उपलब्धि है? तो जो उस्ताद बिस्मिल्ला खां है, अब उस्ताद बिस्मिल्ला खां कौन है? शहनाई वादक है, शहनाई वादक, और कुछ समय पहले इनका देहावसान हो चुका है। उस्ताद बिस्मिल्ला खां को वर्ष 2001 में भारत रत्न भी मिला था। और अगर बात की जाए इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म जो हुआ था बक्सर जिले के गांव में हुआ था, बिहार के बक्सर जिले के गांव में हुआ था। अब बात आती है कि मैं इनका जिक्र क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मुरली मनोहर श्रीवास्तव जी ने उस्ताद बिस्मिल्ला खां शहनाई वादक भारत रत्न प्राप्त, इनके ऊपर एक शोध की पुस्तक प्रकाशित की है। उसी पुस्तक के प्रकाशित करने के लिए या प्रकाशित करने की जो वजह रही और उससे जो उनका यह चर्चा में आना हुआ इस वर्ष, इस वजह से इनका नाम यहाँ पे जोड़ा गया है। इसी से संबंधित यह खबर भी है, आप देख भी सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अगला प्रश्न है, राज्य के किस जिले में देश का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब खोला गया है? ऑप्शन है मुंगेर, पटना, भोजपुर, कटिहार, उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। और इसका सही उत्तर है पटना में खोला गया है। किस प्रकार का लैब है? देश का पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब। अब यह पहला क्लाइमेट चेंज लर्निंग लैब है, यानी कि कुछ लर्निंग लैब और खुलने वाले हैं। अगर बात की जाए कि यह लैब कहां से आया और क्यों आया और कितने खुलेंगे, तो इसका सीधा सीधा जवाब या इसका सीधा सीधा तो संबंध है 2015 के पेरिस जलवायु समझौते से है। अब आखिर पेरिस जलवायु समझौते में यह तय किया गया कि भारत में चार ऐसे सेंटर होंगे या चार ऐसे लैब होंगे जो कि क्लाइमेट चेंज का अध्ययन करेंगे, उससे संबंधित आंकड़े जुटाएंगे और कुछ निष्कर्षों पे पहुंचेंगे। तो यह जो चार लैब थे यह भी निर्धारित किए गए कि भारत के किस किस राज्य में खुलेंगे। इत्तेफाक की बात है कि जो पहला लैब खुला है 2015 को यह जो हुआ, इस 2015 के पेरिस जलवायु समझौते के बाद 2022 में पटना में पहला भारत का लैब खुला और चार जो खुलने हैं तो किस किस राज्य में खुलने हैं यह भी बता दूं। हरियाणा, उसके अलावा आपका बिहार तो हो ही गया, गुजरात और केरल, ये चार राज्य हैं। और शुरुआत कहां से हो चुकी है? बिहार से हो चुकी है। उसके बाद अभी तीन राज्यों में ये लैब खुलना बाकी है और इसका संबंध किससे है? पेरिस जलवायु समझौता 2015, क्लाइमेट चेंज, ठीक है, लैब। अगला प्रश्न है, इससे संबंधित यह तथ्य भी है जो मैंने आपको जानकारी दी है वही बातें यहाँ पे हैं। आपको इस बात का तनाव नहीं लेना कि आप, मैं बहुत जल्दी इसको स्किप कर देता हूं, मुख्य बातों को मैं बता ही देता हूं, फिर भी आपको देखना हो तो यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट लेके देख सकते हैं। प्रश्न है, बिहार से देश के अलग अलग राज्यों में रोजगार के लिए जाने वाले मजदूरों और युवाओं के लिए कितने राज्यों में माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर खोला जाएगा? तो यह तय किया गया है कि ऐसे मजदूर जो बिहार से हैं उनके लिए माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर खोला जाएगा। और इसी से संबंधित प्रश्न है कितने राज्यों में, तो ऑप्शन है तीन, पांच, सात, दस और उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। और इसका सही उत्तर है सी सात। सात राज्यों में खोला जाएगा। जो श्रम विभाग है बिहार में, श्रम विभाग ने, बिहार के श्रम विभाग ने तय किया है कि सात राज्यों में खोलेंगे, बाद में संख्या बढ़ाई जाएगी, फिलहाल सात। और इन सात राज्यों में खोलने के पीछे यह भी निर्णय लिया गया है कि हम माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर इसलिए खोलेंगे कि कोई मजदूर, अगर मान लीजिए कोई मजदूर मध्य प्रदेश जाता है, एमपी जाता है, और मध्य प्रदेश में उसके रहन सहन की, उसके रहन सहन से संबंधित कोई ऐसी समस्या आती है जिस वजह से वहां पे वो मजदूरी नहीं कर पा रहा है, तो उस समस्या का निपटान कौन करेगा? Migration support cell. तो यह माइग्रेशन सपोर्ट सेंटर फिलहाल जो है इनकी संख्या सात राज्यों में है, लेकिन यह बाद में बढ़ाई भी जाएगी। अगला है, यही उससे जरूरी खबर भी है, इसे भी आप देखिए। हाल ही में बिहार के किशोर कुमार राय ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की पेंटिंग बनाई, वे राज्य के किस शहर से संबंधित हैं? तो जो किशोर कुमार हैं पूर्णिया राज्य से संबंधित हैं। किशोर कुमार राय संबंध किससे है? पूर्णिया। और ये है क्या? पेंटर। इन्हें जो है पेंटिंग में नेशनल अवार्ड भी मिल चुका है। नेशनल अवार्ड किसके लिए मिला है? पेंटिंग के लिए मिला है। इनकी खास बात यह है कि जो भारत के राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री हैं या तो सीएम यानी कि मुख्यमंत्री हैं, उनसे संबंधित पेंटिंग बनाते हैं। और इनका पेंटिंग बनाने का एक खास तरीका होता है। उस तरीके में ये कार्य क्या करते हैं कि कुछ वहां की स्थानीय वस्तुएं होती हैं, स्थानीय उत्पाद होते हैं, उनका उपयोग करते हुए, पूर्णिया के स्थानीय उत्पादों का प्रयोग करते हुए यह पेंटिंग बनाते हैं खास किस्म की, जिसकी वजह से ये चर्चा में बने हुए हैं। तो इनका जो स्थान है, गृह स्थान है, वह है पूर्णिया। अब यहाँ पे एक बात आ रही है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की, तो द्रौपदी मुर्मू के बारे में हम जान लेते हैं कि आखिर राष्ट्रपति ये बनी है तो इनसे संबंधित कुछ तथ्य हैं वो हमें पता होना चाहिए। जैसे कि ये भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति है, दूसरी महिला राष्ट्रपति है और पहली फर्स्ट, पहली क्या है, आदिवासी महिला राष्ट्रपति। ये मुख्य तथ्य हैं, इनको आपको जानना ही चाहिए। और इसी से संबंधित यह खबर भी है जो कि पूर्णिया शहर के किशोर कुमार राय की है, इसे आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। यह जो महत्वपूर्ण खबरें थी इनसे कुछ सवाल बन सकते हैं आपकी परीक्षा में। किसी भी प्रकार की राज्य की जो परीक्षा होती है उसमें स्टेट का कोई भी क्वेश्चन बनता है तो संभावना है कि यहीं से क्वेश्चन बनेगा। यह प्रोग्राम हमेशा वीकली आता ही रहता है हर स्टेट के लिए, आप इसको फॉलो करिए और इसको आप फॉलो करेंगे तो आपकी परीक्षा में आपका कट ऑफ का जो मंजिल है उसे पार करना आपके लिए आसान होगा। और भी इस चैनल में आपको प्रोग्राम देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि जिला एक नज़र, उसके अलावा स्टेट ऑन मैप, उसके अलावा डेली करंट अफेयर से रिलेटेड कुछ और भी प्रोग्राम्स आते हैं, पीसीएस current news आती है, वो सब आप फॉलो कर सकते हैं। और फॉलो अगर आपको करना है, आपको सारे प्रोग्राम देखने हैं और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि कोई भी प्रोग्राम ना छूटे। तो जल्द ही मिलते हैं अगले प्रोग्राम में किसी नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ते रहें।